हेलो, तो कैसे हो आप लोग? आई होप सभी लोग ठीक होंगे। और स्टार्ट करने से पहले चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब तो करना ही करना और साथ में कमेंट बॉक्स में कमेंट भी करना आपको वीडियो कैसी लगी, ठीक है। अब हम लास्ट वीडियो में जो लिम्फोग्राफी था उसका कुछ पार्ट स्टडी कर चुके हैं और आज हम इसकी टेक्निक्स की बात करेंगे, ठीक है। तो टेक्निक में क्या करते हैं, फर्स्ट ऑफ ऑल 0.25 ml of local anaesthetic mixed with 2.5% patent blue violet is injected subcutaneously first to toe. तो इसमें क्या करते हैं कि 0.25 ml जो लोकल एनेस्थेसिया होता है उसको 2.5% जो ब्लू वॉयलेट डाई होती है उसके साथ मिक्स करके इंजेक्ट करते हैं सब क्यूटेनियस में। और जो दो टोज होते हैं यानी दोनों जो ये अंगूठा और जो फिंगर्स होते हैं उनके बीच में से इसको इंजेक्ट किया जाता है। After five minute lymphatic take up the contrast and get blue. पाँच मिनट बाद में जो लिम्फेटिक जो सिस्टम होता है वो उसमें जो ब्लू डाई होती है वो चली जाती है और वो ब्लू कलर होता है वो अचीव कर लेता है, ठीक है, ब्लू कलर का दिखाई देने लगता है। Radiologist then isolate the lymphatic by cut down technique and cannulate it. फिर रेडियोलॉजिस्ट क्या करता है कि उससे क्या होता है, अगर ब्लू डाई उसके अंदर चली जाती है तो लिम्फेटिक सिस्टम क्या होता है अलग दिखाई देने लगता है, यानी वो आइसोलेट हो जाता है बाकी पार्ट से। और फिर जो रेडियोलॉजिस्ट होता है वो वहाँ पे कट लगाता है और जो कैनुला है उसको इंसर्ट करता है। Pump is adjusted to deliver about ten M L or usually quantity five M L in adult and less than two M L in babies. अब pump is adjusted to deliver ten M L पर दस एम एल जो अमाउंट होती है वो हर एक घंटे में दी जाती है, ठीक है। यूजुअली क्वांटिटी पंप करना है ये तो ठीक है, दस एम एल को हर घंटे में। Usually quantity five M L in adult, adult के अंदर पाँच एम एल दी जाती है और जो बेबीज़ होते हैं उसमें दो एम एल से भी कम अमाउंट दी जाती है। Stop injection of contrast media reaches lumbar four. अगर जो कॉन्ट्रास्ट मीडिया होता है वो लंबर फोर वर्टिब्रा तक पहुंच जाता है तो इंजेक्शन को क्या करते हैं, रोक देते हैं। इसके बाद में जो कंट्रोल रेडियोग्राफ है वो लिए जाते हैं और after removing cannula skin is stitch. और जो कैनुला है वो रिमूव करने के बाद में जहाँ से ये कट लगाया गया था उससे क्या करते हैं, स्टिचिंग कर देते हैं उस स्किन की। फिल्म कौन सी लगते हैं, leg bone APU, knee with thigh APU लेंगे, पेल्विस एपीयू लेंगे, अब्डोमेन एपीयू लेंगे और चेस्ट एपीयू, ये फिल्म ली जाती है। केयर की अगर हम बात करते हैं तो patient is told that he will have blue coloration of urine as body because of blue injected dye. इसमें क्या होता है, पेशेंट को बोल देना चाहिए कि आपका जो कुछ डेज़ के लिए जो आपका यूरिन है और जो बॉडी का जो कलर है वो ब्लू होगा, क्योंकि हमने जो डाई इंजेक्ट की है वो ब्लू डाई इंजेक्ट की है इस वजह से। The limb should be kept elevated for twenty four hours और जो लिम्ब होता है उसको चौबीस घंटे के लिए थोड़ा सा उठा कर रखते हैं। Patient should avoid smoking at least forty eight hour और पेशेंट को बोलते हैं कि है ना फोर्टी एट आवर तक स्मोकिंग नहीं करनी है और skin sutures are removed after seven days. Seven days के बाद में जो टाके लगा, लगाते हैं उनको हटा देना चाहिए। हेडेक भी हो सकता है, ये कॉम्प्लिकेशंस है कि हेडेक भी हो सकता है, फीवर भी हो सकती है, वॉमिटिंग भी हो सकता है, पेन भी हो सकता है और नोजिया की कंडीशन भी हो सकती है। ठीक है, बाय बाय, टेक केयर।